हेलो दोस्तों, ये है hero maestro edge 125 BS6। Hero ने maestro edge को कनेक्ट एडिशन में न्यूली लॉन्च किया है। मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी, जीपीएस और कई स्मार्ट फीचर्स के साथ इस स्कूटर में बहुत सारे बदलाव किए गए हैं। maestro edge connect edition में छः कलर का ऑप्शन मिलता है और ये है इसका प्रिस्मेटिक पर्पल कलर। इसके नए फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो इसको अगर आप फ्रंट प्रोफाइल से देखेंगे तो इसकी जो हेडलाइट है वो कम्प्लीटली चेंज कर दी है। अब इसमें आपको एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको हीरो का थ्री में लोगो और 125 का स्टिकर मिल जाता है और इसकी जो हेडलाइट है वो आपको जो है फुली एलईडी में मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो है दो छोटी सी प्रोजेक्टर लाइट भी मिल जाती हैं और यहाँ से आप इसकी लो बीम और हाई बीम की लाइट को देख सकते हो, जो कि नाइट के लिए बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल दी गई है। और यहाँ पर नंबर प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको डीआरएल मिल जाती है डे टाइम के लिए और यहाँ पर आपको एज का स्टिकर मिल जाता है और इसके एप्रेन के ऊपर आपको एयर वेंट मिल जाते हैं और जो कि मैट ब्लैक फिनिश में दिए गए हैं। इसके इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पर आपको वही पुराने वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं नॉर्मल बल्ब के साथ। तो अब बात करते हैं इसके फ्रंट मडगार्ड की, तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको आईबीएस का लोगो मिल जाता है और साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है और यहाँ पर 190 mm की डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो है और नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और ब्लैक कलर के बारह इंच के एलॉय व्हील दिए गए हैं और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं दोस्तों। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। पहले इसमें एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल मिलता था, अब इसमें आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप इसकी डिस्प्ले को देख सकते हैं। यहाँ पर engine malfunction indication light और फ्यूल की indication light, turn signal indication light और I three S की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और इसकी डिस्प्ले में आपको जो है फ्यूल की रीडिंग और नीचे क्लॉक मिल जाती है और यहाँ पर आपको किलोमीटर पर आवर की स्पीड की रीडिंग और यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग मिल जाती है। और इसकी डिस्प्ले के राइट हैंड साइड में आपको जो है ट्रिप मीटर मिल जाता है। इसमें आप अपने स्कूटर का रियल टाइम एवरेज भी देख सकते हो कि आपका स्कूटर कितना माइलेज दे रहा है। और यहाँ पर आपको कैलेंडर का भी ऑप्शन मिल जाता है इस स्कूटर में। और इस स्कूटर में आपको मोबाइल Bluetooth कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने मोबाइल को Bluetooth से कनेक्ट करके और इसके जीपीएस के और इसके सारे नए फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसका डिजिटल मीटर कंसोल का एरिया काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से। और इसके जो साइड मिरर हैं वो भी आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे इसमें भी। और यहाँ पर आपको low beam, high beam switch और इसी में आपको पासिंग का स्विच मिल जाता है और नीचे आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको I three S का स्विच मिल जाता है, जैसा कि इसमें I three S system दिया है। नीचे आपको सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो यहाँ पर आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि इसकी जो हेडलाइट है वो कम्प्लीटली चेंज कर दी है और इसके जो कलर और जो ग्राफिक्स हैं वो एक नए रूप में दे दिए हैं। जैसा कि यहाँ से आप इसके ग्राफिक्स को देख सकते हो, एक अलग और एक यूनिक सी डिजाइन आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको I three S का लोगो मिल जाता है जो कि स्टिकर के रूप में दिया गया है। और यहाँ से आप इसके कलर कॉम्बिनेशन को देख सकते हो जो कि डुअल शेड में दिया गया है। और यहाँ पर 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि एल्यूमिनियम का दिया गया है। और इसके साइड पैनल पर आपको maestro का थ्री में लोगो मिल जाता है और 125 एज का यहाँ पर आपको ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि पर्पल और यहाँ पर आपको व्हाइट और ग्रे कलर के कॉम्बिनेशन में दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके एग्जॉस्ट के डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। इसके ऊपर जो प्लेट लगी है वो आपको फाइबर वाली मिल जाती है, मेटल की नहीं है। अब दोस्तों बात करें इसकी सीट की क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको पहले से काफ़ी बेहतर क्वालिटी वाली सीट यहाँ पर आपको मिल जाती है। इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है, जो कि ड्यूअल टोन कलर में आपको इसकी जो सीट है वो मिल जाती है। और यहाँ से आप दोस्तों इसके पीछे वाले व्यू को देख सकते हो, यहाँ भी आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का ग्रैब हैंडल मिल जाता है और यहाँ पर आपको हीरो की ब्रांडिंग मिल जाती है स्टिकर के रूप में। और यहाँ पर आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है। इसकी जो टेल लैंप है वो आपको एलईडी वाली मिल जाती है और इसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको maestro edge 125 का थ्री में लोगो और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स के रूप में मिल जाता है। और यहाँ भी आपको जो है प्लेन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और इसके इंजन के साइड में आपको जो है मिल जाता है किक स्टार्ट का ऑप्शन। और इसके पीछे वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ पर आपको नब्बे सौ दस का टायर साइज मिल जाता है, 10 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं, 130 एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में आपको जो है unit swing with spring loaded hydraulic damper type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 124.6 सीसी का एयर कूल्ड फोर स्ट्रोक ऐसा इंजन दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 9.1 पीएस की 7000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.4 एनएम का 5500 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 122 केजी। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 5 लीटर की। और इसके एडिशनल फीचर्स हैं winkers, side stand engine cut off switch, combination lock और topple alert, trip analysis, driving score, speed alert, live tracking और टाउ अवे अलर्ट और हीरो लोकेट Bluetooth कनेक्टिविटी। ये इसके जो है एडिशनल फीचर्स हैं दोस्तों, जो कि आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो, जो कि काफ़ी चौड़ा इस स्कूटर में आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको मिल जाता है एक कैरी हुक सामान लटकाने के लिए और यहाँ पर दिया गया है इसका की पॉइंट। और यहीं से आप इसके बूट स्पेस को और इसके फ्यूल टैंक के कैप को ओपन कर सकते हो। तो अब दोस्तों मैं आपको इसके बूट स्पेस को दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके बूट स्पेस को देख सकते हो, जो कि काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस स्कूटर में आपको मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग पोर्ट की भी सुविधा मिल जाती है, आप अपने मोबाइल को भी यहाँ से चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर आपको नाइट के लिए एलईडी की बूट लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ से आप इसकी सीट को देख सकते हो, जो कि काफ़ी चौड़ी दी गई है दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड को सुना देता हूं। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों इसका जो एग्जॉस्ट है वही पुराना वाला दिया गया है।
और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को मेरे को कमेंट करके बता देना कि आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा। तो अब मैं बात करूँ इसके माइलेज की, तो जैसा कि दोस्तों ये 125 सीसी का स्कूटर है, इसमें आपको 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो 40 से 50 की स्पीड में चलाते हैं तो। अब दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो hero maestro edge 125 के कनेक्ट एडिशन की ऑन रोड कीमत है डिस्क वेरिएंट की, जो कि अभी ये टॉप मॉडल है maestro edge में, और इसकी ऑन रोड कीमत है निन्यानवे हज़ार चार सौ पचास रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है CYNOSURE HERO Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।